हेलो एब्रीवान जली जली जुड़ी आईए आजी क्लास शुक्ती जा सकेट क्लास ए्युक्ती जा सकेट कि अब्रीवान जोह था जयान? क्लास शुक्ती जाल एता रहता सकेट क्लास बीड़ेगान जाजी जा शुक्ती जान झाल झाल आप सब लों को स्क्रीन पर साफ दिखाई दे रहा है मेरे आवास सको साफ सुनाई दे रही है कमेंट बाक्स में आकर जल्दे से लिखे झाल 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 नमराज दे रहा है यहां स्क्रीन टे ध्यान दीजिए हमने कुछ टॉपिक्स के नाम लिखे हैं इनको लोक्रम से पढ़ेंगे इसमें से एक है प्लियोट्रोपीजम दूसरा है सुडोलेल्स तीसरा है मल्टिपलेल्स हम आपको आज पहले नंबर पे मल्टिपलेल्स ही पहले बताएंगे तो हमें ध्यान से सुने हैं यह बहुत ही आसान है विसरते एक बार में समझ में आ जाए आपको मल्टिपलेल्स में दो सब्द लिखाए विटा एक सब्द है मल्टिपल दूसरा है एलील्स और जिसको एलील्स मालूम है पहले से उसको मल्टिपल एलील्स बहुत आसानी से समझ में आएगा एलील्स क्या है एलिल्स एक ही जिनके alternative यानि बैकल्पिक फॉर्म यानि रूप है जीन एक और उसके अलग-अलग रूप होते हैं अब आप कहेंगे मन में आएगा आपके कि सरे ऐसा कैसे हो सकता कि जीन एक हो रूप अलग-अलग हो जाएं उसके अलग-अलग फार्म हो जाएं, इस संभव कैसे होता है, यह मैं आपको समझा देता हूँ, सपोज करिए, यह जिन है, हमने लिखी दिया, जिन का काम है, इनहरिटेंस में करेक्टर को एक बिढ़ी से अगली बिढ़ी ले जाना है, इनही जिन से मिलकर जनेटिक मटेरियल बना है, जो आपकी नजर में DNA है, यानि जिन का काम क्या है, ट्रेट्स का ट्रांसफर करना है, ठिक, अब ट्रेट्स क्या है, करेक्टर, लच्छन, गुण, अब एक गुण हम लिखते हैं आपे, किसी भी और्गनिजम का एक गुण हुआ, हाइट, मालिजम पौदे का ले र एक कोई जिन होगा, एक करेक्टर होगा, तो उसको कंट्रूल करने के लिए एक जिन होगा, आगे हम बताएंगे, क्या एक करेक्टर को एक ही जिन कंट्रूल करता है, या और भी और ऐप्सन है, अभी ततकाल वाला समझ er Tuesday जिन का काम क्या था, इन रिटेंस में बुण को मात रहे हैं कि एक चिन होना चाहिए अब यहां देखते हैं जब हम पढ़ाई सुरू करते हैं नजनों से आखों से यानि आखों से जो विजबिल होता उसको हम लोग जैनेटिस्ती पढ़ाई में फिनो टाइप कहते हैं तो हम आर्गनिजम का प्लांट का पौधे का हाइट को पौधा है लेकिन इस पौधे की हाइट और सत उचाई से थोड़ी कम है जब कम है तो हम लोग आम भासा में तो द्वार बोलते हैं हम इसको 60 में बोलते हैं यानि गुण एक था गुण तो यह था उचाई ऐसा तो नहीं कि जो ड्वार्प है उसमें हाइट नहीं है ड्वार रूप उसके दो हो गए एक समान अवसत से बहतर एक समान अवसत से कम यानि एक टाल और एक डॉफ अब इसी बात को यह आपको समझ में आ गया कि जो गुण है वह एक है लेकिन उसके दिखने वाले रूप दो है तो सभाविक है कि उन रूपों को कंट्रोल करने वाले जिन का भी रूप होगा अब जिन एक है क्योंकि करेक्टर एक था तो अब इसमें से जो हाइट के समाने हाइट से अधिक हाइट यू कंट्रोल कर रहा है capital T dominant allele बोलते और दूसरा small t recessive allele बोलते यानि एक ही जिनके जो भिन रूप है बैकल्पिक या तो टाल ही होगा नहीं तो दोनों तो हो नहीं सकता तो बिकल्प के तौर पर यानि जो एक जिनके बिभिन बैकल्पिक रूप होते हैं उन्ही को हम बेटा इन्ही को हम एलील कहते हैं यह समझ में आ गया जिदि आ गया तो comment box में आके अपना response दो आपको एलील समझ में आ रहा है जल्दी बताओ तो हम आगे की बाद होता है कि सब इस इस जुड़ा हुआ है कि बताओ बेटा कि गौतम सरिता बिमला जो भी जुड़े हैं सब लोग बताओ रजनी आपको एलील समझ में आ गया ठीक वेरी गुड़ बहुत अच्छा अब हम आपको आगे की बात है अब आपके दिमाग में आएगा कि सर कोई जीव जब जन्म लिया होगा पहली बार तो या तो टाल रहा होगा या तो ट्वार्ट रहा होगा ऐसा वैसा यह मन में आ सकता है क उसके जो संतत्त रही होगी जो पहले पहले जो रहे होंगे जो फोर फादर सबसे पहले नंबर का रहा होगा तो पुरूज में जो पहले नंबर का रहा होगा वह यह तो टाल रहा तो टाल रहा तो टाल कहा से आया तो मैं आपको बता दूं कि जो पहले नंबर पे आता है कर विचार होना चाहिए कि रेसेसिव कहां से आ गया इसका आंसर है कि डॉमिनेंट एलील से ही रेसेसिव एलील बनता है होने पर म्यूटेशन यानि जो समान पहली बार एलील बना था उसी के अंदर म्यूटेशन हो जाए तो वह अब उतना हाइट का पुर्दसन नहीं कर पाता और जिव ही नहीं कर पाएगा तो उहीं उसका नापड़ार और दो बनते है इस समान ने बात है आप ये भी पढ़े हैं कि एक जीयीजव हैं करोमोजम के दो सेट फोते हैं जैसे हूंमन में ही प्रोमोजम 46 है और त्यायस तो हो चैजह कहा हीं ओगा है ने पूरोजोंड़ के कितने सेट हैं दो इसी लिए हम एलील को पिएर में लिखने लिखने कैपिटल T कैपिटल T कैपिल T या फिर लखते हैं is Maltree small T या फिर लिखते हैं कैपिटल T smallी ऐसा लिखते यानि आपसे दिमाग में आपसे सवाल आ जाए कि सर आप ये बताओ पेर में ही यह निल क्यों नहीं लिखते अकेले अकेले क्यों नहीं लिखते या गैमिट को अकेले क्यों लिखते हैं तो आंसर मिल गया क्योंकि अधिकांस जीव दो सेट क्रोमोजोम वाले हुए है प्रोसिस में कुरों जो नमबर खटकर आधा हो जाता है इसलिए गैमिट के अंदर एलेल की संख्या एक हो जाती है या तो कैप्टल्टी होगा आने तो समाल्टी हो यह समाने बात जो अब तक की पढ़ाई में आ रहा है अब एक स्टेप बढ़के सपोज करिए यह एक जिन है जिन किसका बना होगा DNA का आपनों को दिख रहा है नहीं दिख रहा है हम दूसरी जगर लिख देते है सपोज करिए यह एक DNA है जो एक जीन को रिपरजेंट कर रहा है इसके किसी एक पॉइंट पर यह जो DNA है यह कैप्टल्टी के लिए है अब समझाने के लिए बस ले रहे ह यारी परिवर्तन हो गया या तो खट गया या बढ़ गया नाइट्रूजन बेस या रिप्लेस हो गया ऐसा तो यह डियने जो एलील के तोर पे था हो इसमाल टी में कनवर्ट हो गया एक ही बार की मुटेशन से अगला फार्म आ गया अब सपोस करिए इसी जिन में इसी बिंदू पे दूसरा मुटेशन तो उसको बोलेंगे इसमाल टी टैस इसका मतलब क्या हुआ कि जीन एक बैकल्पिक रूप एलील के दो से अधिक समाने तो दो लेकिन हो गया दो से अधिक जो ही दो से अधिक एलील हो जाएं तो इस सिच्वेशन को मल्टी पिल एलील से ही बनता है मुटेशन होने पर जब एक से अधिक बार किसी जिन में उसी बिंदु पर मुटेशन हो जाए तो एक से अधिक बैकल्पिक रूप बन जाते हैं और उन्ही बैकल्पिक रूपों को जो संख्या में दो से अधिक हो जाएं समानतर दो थे दो से अधिक हो जाएं तो उस कंडिशन का नाम मुल्टी पिल एलील है और इनका माता-पिता से संतान में ट्रांस्फर पढ़ना यानि इनरिटेंस की पढ़ाई करना मुल्टी पेल एलेलिजम आप लोगों को मल्टिपल एलिजम समझ में आ गया हो तो कमेंट बाक्स में आगे हाँ लिखिए बहुत सा धारण है बसरते आप सारी बात हमारी थ्यान से सुन रहे हों आप लोगो मल्टिपल एलिजम समझ में आ गया जल्दी सा आगे कमेंट बाक्स में आंसर दीजिए कि भूलिए कि समझ में आ रहा है ठीक जहां नहीं समझ में आएगा है बता भी सकते हैं संकोज करने की कोई जुरत नहीं है ठीक है अब हम आपको जो स्क्रिण पर नोट स्के रूप में लिखा हुआ ओरिजिनल बात आपको बता चुके है एक और बात हम इसको और एक्स्प्लेन करें इसके पहले एक और बात बताना चाहेंगे इसको भी बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि यह समाने बात से अलग है समाने तब वन जीन इनहरिटेंस में एक करेक्टर के ट्रांसफर को कंट्रूल करता है बोलना हूँ ध्यान से सुनो समाने तब एक जीन इनहरिटेंस में अनुमान सिक्ता में एक गुण को ट्रांसफर कराने की जिम्मेदारी निपाता है इसको हम बोलते हैं वन जीन वन करेक्टर यह जो वन जीन वन करेक्टर हाइपोथेसिस है यह मेंडलीजम पे लागुब होती है ज्यान रखना है जो मेंडल की पढ़ाई थी वो इसी कॉंसेट मेंडल के जितने भी गुण कंसीडर किये गए हैं गुड इमनिक बेटा जुली हम कह रहे हैं कि मेंडल ने जितने भी गुण कंसीडर किये या जिसको हम लोग मेंडल के अनुमान सिक्ता का नियम कहते हैं उस पूरी पढ़ाई में एक बात फिक्स थी कि एक करेक्टर के या यही हर बार नहीं होता तो फिर होता क्या है अब हम आपको आगे की बात यह मिंदल तक यही बात मिंदल इसके आगे नहीं जाता आगे पढ़ाई करने पर पता चला कि हम जितनी संभावनाएं दिमाग में ला सकते हैं उतनी संभावनाएं जीवन में पाई जाती है। हम जितनी तरह का सोच रखते हैं, सोच सकते हैं, उतने तरह की ब्यवस्था जीवन में है, तभी तो सोच सकते हैं। अम वह कुछ भी नहीं सोच सकते, जो उपलब्ध नहीं, इस सही बात है, अब हम यहाँ पर सोच के दिखाते हैं, अब हम क्या सोच सकते हैं, एक जीन मेनी करेक्टर को कंट्रोल कर सकता है, क्या, ऐसा सोच सकते हैं, यानि जीन एक हो, वह माता पिता से संतान में अकेले ट्रांसफर हो, लेकिन वह एक नहीं, अनेक गुणों को प्रभावित करता हो, ऐसा हम सोच रहें, यह मिंडल ने नहीं सोच, हम सोच रहें, हम से पहले लोगों ने सोच, मिंडल के अलाव, और पाया गया, यह जो सोच रहे प्लियोट्रोफी कहते हैं यानी कई गुण अनुमानसिक्ता में एक ही जिन से कंट्रोल होने लगें तो उस इस्थिती को उस जिन को प्लियोट्रोफिक जिन कहते हैं मSorry में कितना असान है अब ही आधिकता के बारें बात कर रहें अभी जिन के रहें से सम्मंध के बारें पाथ ऐसा अब तिसरी सिचैसल गांक हो किरेक्टर एक हो लेकिन अकेले शिन से कंठोल नहों रहा ह। उसको control करने के लिए कई जिन की जरूरत पड़ती हो ऐसा हम सोच रहे हैं मेंडल नहीं सोच रहे हैं और पाय गया यह बात सही है ऐसा भी है और ऐसी situation को हम यानि जहां एक character को control करने के लिए many gene हो many gene one character को control कर रहे हो तो उस situation को हम polygenic कहते हैं polygenic क्या कहते हैं poly means manygenic और जीन कई जीन मिलकर एक गुण को inheritance में control करें एक गुण को control करने के लिए एक जीन और परयाप्त हो जीन के किसी character के सार गुण को पूल रूप से प्रदर्शित करने के लिए सभी जीनों का होना जरूरी हो कोई जीन कम पढ़ जाए तो गुण का प्रदर्शन उतना कम हो जाए तो इस situation को जीन के तौर पे हम polygenic बोलते हैं उल्टा हमने बताया कि जीन एक था लेकिन वह एक से अधिक गुणों को निर्धारित करता था ट्रांसफर में तो उस situation को जीन के तौर पे हम pleiotropic बोलते हैं समाने बहुस्ता क्या जीन में एक जीन एक करेक्टर को कंडोर करेगा तो आप लोगों के पास समझ में आई मेंडलिजम, pleiotropism और polygenic inheritance तीनों का मूल बात हमने समझा दिया मुश्किल से दो मिनट में आप लोगों के बात clear cut समझ में आई कि नहीं क्योंकि बात कहां से निकल ना था यदि वह सीन समझ में आ गई तो आपको कभी रटना नहीं पड़ेगा सब तुलना आपको सामने दिमाग में बैठा रहेगा कभी गलती नहीं होगी समझ में आया समझ में आया कि लिखो बिटा जीसे हम जाने कि आप लोगो सो नहीं रहे हो समझ में आया तो आओ कमेंट बाक्स में लिखो अपना आंसर कि हाँ समझ में आया रजनी, सरिता, जूली, बिमला, गौतम सभी लों से बुल लाओं तुरंट कमेंट बाक्स में आके लिखो कि आपको पॉली जीन, प्लियो ट्रोपिक जीन मल्टी पिल एलेल और वन जीन, वन करेक्टर, सारी बात आपको समझ में आ गई या नहीं बहुत बढ़िया, हमारा उद्देश विए ये कि आपका समय बचाऊं, एक्जाम जल्दी होगा तो आपको बढ़े मोटे मोटे बुक्स और नोटस से बचाऊं, हम अपनी छोटी-छोटी सी बातों से आपको क्रिस्टल क्रियर कर दोगी, कौन बात, कहां से, कैसे असपस्ट है, और समान भी नहीं है, अलग है ठीक, अब मैं आपको मल्टी पिल एलेल के बारे में जो नोटस लिखा हुआ है, जिससे कुछ सवाल भी बनते हैं, मैं आपको समझाओगा, फिर इनके एक्जामपिल आपको एक समझाओगा, एक्जाम में आपको लिखना तो है नहीं, लेकिन यदि आप समझे रहेंगे, तो कम चीज से ही आपको काम चल जाएगा, और यह बातें जो आज बता रहा हूँ, आपके दिमाग में आराम से 2-3-4 महिने तक रहेंगे, जब तक कि आपका एक्जाम होगा, ठीक है, अब points wise, हम इसके बातें लिखे पर हैं, ध्यान से सुनिएगा, लिखिवी चीज को हम पढ़ने जा रहे हैं, पहले नमर पर लिखा है, the word allele is a general term, यह समाने बात है, यह कुई बड़ी बात नहीं है, जीन के रूप को allele करते हैं, हम समझ चुके, और यह क्या प्रदर्सित करता है, टी नोट मतलब क्या प्रदर्सित करता है, लिखा alternative form of gene, हम यहाँ पर संसोधन करने वाले हैं, alternative form of same gene, एक ही जिन के विभिन बैकल्पिक रूपों को allele कहते हैं, दूसरे gene के रूपों को allele नहीं कहेंगे, जैसे capital R, small r allele है, capital T, small t allele है, लेकि capital R और capital T आपस में allele नहीं है, उनको हम non-allell okay बोलते हैं, ठीक, capital R, small r allele हुए, capital T, small t, alele हुए, लेकिन आर और टी आपस में लिल नहीं है क्यों डिफरेंट जीन के रूप हैं एक जीन के बिबिन रूपों को में लिल कहेंगे अस्पस्ट हो जाना चाहिए आगे लिखा है that denotes alternative form of a gene called a gene यह लिखा है एक जीन के यह सई सेंटेंट दूसरा point है gene mutation may produce many different alleles आपे जीन एक ही जीन में mutation होने पे कई एलिल पन सकते तिसरी बात क्या लिखी है all such alternative form of gene whose number is more than two जब एलिल की संख्या एक जीन के लिए दो से अधिक हो जाए तो उस बेवस्था का नाम multiple alleles है बहुत क्लियर हो गया वह situation जिसमें एक जीन के एलिल दो से अधिक हो जाए तीन चार पांच है जितना यह बात एनी two of these can be present in genome of diploid organism यह बहुत राज की बात है अब suppose करिए किसी जिन का चार एलिल है हमारे पास क्रोमो जूम के दो ही सेट है क्रोमो जूम पे ही जीन को पाया जाना है तो जीन जहां पाया जाएगा वही उसका रूप होगा यानि भले एलिल चार है लेकिन हमारी सरीर में तो हर बार कितना होगा दो इसका मतलब क्या इसका मतलब यह हुआ ओ ध्यास सुनो जो बोल रहे हैं multiple allele जन संख्या में तो हो सकते हैं कुल आर्गनीजम जितना होंगे किसी species के उनको उनकी जन संख्या कहते हैं तो multiple allele जन संख्या में पाए जाते हैं लेकिन एक इंडिविजूल में तो मात्र दो ही होंगे यह बात दम बैट जाने चाहिए दिपाने क्यों तो होंगे क्योंकि हर जीव में क्रोमोसाम के दो स सेट है लेकिन जिनका दिदो से अधिक सेट है तो उसका नमल्टिपिल है और मल्टिपिल आलीथ का प्रदरसन आप खोजना चाहेंगे कि इनके में दो से अधिक एलील है तो अंसर आगर नहीं है तो फिर है कहा भईया पॉपुलेशन में है यानि हमारे अंदर नहीं है लेकि सबका जब एलील जोड़ा जाता तो तिक जाता है यह यह विल्कूल पैठती चाहिए समान एलील में ऐसा नहीं होता समान एलील में दोनों एली एक जीव में पाया जाते लेकिंद दो से अधिक की बोस्ता सरील है ही रहीं अले粉 कि नहीं सब एग одна मंपने दिए हॉट ठीन सेट हो नहीं हो चार सेट हो, तो समान ने जीव तो डाइपलोइड होता है, चाहे प्लांट हो, चाहे अनिमल हो, आगला पॉइंट, हैपलोइड, हैपलोइड हमने शिखाया, मियूसिस हो जाएगी तो होगा, और उसमें सदेव कितने होंगे, एक, पुछा जाता है, कहा होते हैं, उसी जगह पे होते हैं, जहां उसके दूसरा वागा, सेम लोकस, लोकस मैंने पॉइंट, मल्टिपिल्स, एलेल्स, आलवेज, इन्फ्लिएंस, सेम करेक्टर, वो सदेव उसी गुणों को ही, उसी जिन का रूप है, जिस जिन को करेक्टर, कंट्रोल का, जिस करेक्टर को जिन कंट्रोल कर रहा था, वही करेक्टर इन्फ्लिएंस होगा, प्रभावित होगा, तीसरा no crossing over among the member alleles of the same multiple multiple चुकि एक ही point पे रहते हैं तो उनकी बीच की दूरी सुनने हो गई और crossing over दूरी बढ़ने पे होती है इसका मतलब multiple alleles में crossing over संभाव नहीं है ये भी दिमाग होना चाहिए crossing over दो जिन के बीच दो alleles के बीच होती है same alleles के बीच तब होगी जब उनके बीच दूरी हो ये तो एक ही point पे है जब एक ही point पे है तो distance सुनने हो गया और सुनने distance पे crossing over का chance नहीं यानि ये link नहीं रहेंगे हर समय ठेक अब आगे की बाप अब ये आपको exam के दिन के लिए टिक लगाने के लिए поасс了 क्या points है exam में आएगा कि professionalism का उधारण है option में इन ही चार में पांच में से दो दो चार और पांच ननी exam पे लिखर के हैं इन ही पांच में से एक लिखा होगा तो भी लिखा हो सकता है तीन भी लिखा हो सकता है तीन लिखा होगा तो आंसर हो जाएगा आल आप देव एक भी नहीं लिखा हो सकता है नन आप दीज ते पांच याद रखेज़ें क्या है विंग्स आप ड्रोसोफिला ड्रोसोफिला के पंक कोट कलर आप रैबिट रैबिट का जो रंग होता है जो आप देखते हैं आट से व से होता है कंटूर हुमन में आप में मैं में बलड ग्रूप और रीस बलड ग्रूप मैं न बोलते हैं ये सब मल्टिपल ऐखांपिल रहा जो पांच याद रखने हैं एक्जामपिल का डिस्क्रिप्शन बहुत नहीं आने वाला और जो आने वाला है वो आपको पता देगे एक और सीटार के सामने आ गई है खरगोश के इसकीन वाल अब देखिए बहुत साधान जल्दी जल्दी में समझाने की कम से कम सब्सक्राइब का उप्यों किया गया है जिससे कि आप कम समय में पहतर समझ सकें लिखा है उपर एलील यह एलील बेटा रैबिट का है रैबिट के एक कोड कलर का कि यह कोट कलर आप रैबिट से समतित है जो की के अ कि प्रकार का मल्टीपिल आलीलीजम सोपथतर है कितने इसलील दिखाएगा इसलीज चाहर बार हो गया तो CH और H नहीं टाइप के लिए लागए स्मॉल सी पे अब जब यह C है इसका पेर्ड फार्म होगा तो क्या होगा सभी के पेर्ड फार्म है समान जीनो टाइप यह हुआ लेकिन एक में दो ही होगा ना एलिल तो चार है कोई दो होगा अब जो कैपिटल सी कैपिटल सी है यह वाइल टाइप है यानि और रिजिनल है और कौन सा रंग दिखाएगा ब्राउन फार्म पर मतरब जो उसका रुआँ होता है जो कैपिटल सी एज कैपिटल सी एज है इनको उमने बोलते हैं चिंचिला और इसका रंग होगा ब्लैक टिब वाइट फर जो टिब होगा वो ब्लैक होगा लेकिन उसके अंदर का रंग जो होगा सफेद होगा उपर से देखने में काला अंदर से उसका रंग जो होगा सफेद जैसे कोई अपना पाल टाई करा है तो नीचे से सफेद रहता है उपर से काला हो जाता है कुछ दिन बाद तीसरा हिमालेयन वाइट फर विट ब्लैक पास और जो उसके पंजे होंगे और जो नाक होगी वहां के जो बाल होगे दिखिए आप इसके सुथन का दिख रहा है यह ब्लैक होगा इसका जो पंजा हो ब्लैक होगा और यह वाइट है अच्छा था बिल्कुल सफेद जो आपको दिखता है एल्बिनो एरेसेसिव करेक्टर हुआ यह चार करेक्टर हुए कलर कर लेके चार एलील हुए लेकिन एक खरवोस में सिर्फ दो दिखें एक और बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट है आपके लिए एबी यू ब्लड टाइप सिस्टम जो हिूमन का है बात समझ रहे हैं ना वह मल्टिपल एल्लिजम का बेस्ट एक्जाम्पिल है हम इसको एक नई सीट पर समझाने कोशिज करते हैं है हुमन में फोर ब्लड ग्रूप पाए जाते हैं चार प्रकार के ब्लड ग्रूप और यह बात लेंड इस्टीरर ने बताई थी यह आप तो जाते हैं इस चारों में से नाम एदे हम लिखे हैं तो एक है ए एक है बी एक है एबी और एक है कुछ लोगो बोलते हैं कुछ लोग जीरो बोलते हैं इसमें जो एबी ब्लड ग्रूप है इसकी खोज लेंड इस्टीरर ने नहीं की थी इसकी खोज कैस्टेला बी कैस्टेला का था कैस्टेला एंड इनके एक साथी थे इस्टेनी ने किया था अब हम इन ब्लड ग्रूप के चारों के गुण बताते हैं यह है बेटा ब्लड ग्रूप है होता है जो प्लड ग्रूप होता है कि एक स्टेंब़ मेरा यह यहां व्लड ग्रूप原 कre 77 य इक प्रोटीन होती है भांट ये मिल कर होते हैं जो ब्लड के सर्फेस पे आज जाते हैं इस्पेसलि यार्बी के सरफेस में पाय जाते हैं और उनको हम अखें को एंटिजेन के तो जो इंटिजेन होगा जैसा एंटिजेन होगा वैसा ही बलड़ और पूप होगा antigen से blood group A का antigen हो गया capital A antibody होती है small B blood group A का जो genotype किस gen से control होता है वह i-a से control होता है अब i-a से control होगा तो यह dominant है तो यह homo जाएका भी express करेगा यानि i-a आइए भी blood group A होगा और IA हेट्रोजाइगस कंडिशन में हो तो I0 हो जाएगा यह भी blood group यह हो यानि यह दोनों genotype blood group एको ही represent करें बहुत ध्यान से देखिएगा और बहुत कम सब्दों में समझाने के कोसिस कर दढ़ेगा अब आए blood group दूसरे नंबर पे blood group B blood group B का पाया जाना भी एक antigen से होता है और वह antigen capital B है हम बता है जैसा antigen वैसा blood group और इसकी antibody small है और यह भी dominant allele है और dominant allele को हम यहां लिखते हैं I capital B और जब dominant होगा तो इसका expression homo-jagas में भी होगा और heterogayas में भी होगा यानि I B, I B भी B blood group होगा I B, I 0 भी B blood I B, I 0 जो होगा वो heterogayas और I B, I B homo-jagas तीसरी situation उसको हम बोलते हैं A B blood group A B blood group का मतलब दोनों antigen साथ हो यानि A भी हो और B भी हो जैसा antigen वैसा blood group इसका कोई antibody नहीं और जब कोई नहीं होता तो यह सिर्फ तभी पाय जाएगा जब allele I A और I B साथ हो ध्याना किये यह dominant नहीं co-dominant I A से A बन रहा है antigen I B से B बन रहा है तो आपकी एक्जाम में आएगा है कि human में कौन सा blood group में co-dominance पाया जाएगा तो आपका answer है A B blood group blood group देखो ना इसमें lethal gene भी पाया जाता अब पढ़ाये हैं आपको दूसरा एलील हुआ और I 0 तीसरा एलील हुआ तीन एलील यानि दो से अधिक दो से एलील हुए तो multiple लेकिन एक जीव में कोई दो ही एलील ये एक साथ दिखेंगे अब चौथा blood group का नाम है बिटा O blood group या 0 blood group इसमें कोई भी antigen नहीं होगा इसको हम लोग समॉल से भी लिखते हैं I 0 I 0 रेसिसी होने के नाति तो आपके सामने क्या दिखा कि कुल एक, दो, तीन, चार, पांच, छै छै प्रकार के जीनो टाइप दिख रहा है फिनो टाइप चार प्रकार के दिख रहा है antigen तीन तरह का है A, B और A, B, antibody भी तीन तरह के दिख रहा है और चार प्रकार के सामने अब इसमें से कुछ भी पूछ सकते हो जीनो टाइप भी पूछ सकते फिनो टाइप भी पूछ सकते antibody भी पूछ सकते antigen भी पूछ सकते इसमें codominance भी पूछ सकते बल्टिपिल एलेलिजम भी पूछा यहां एक बात और हम समझाएं आपसे पूछा जाएगा कि जब बल्टिपिल एलेलिजम होता है तो नमबर आफ जीनो टाइप कैसे गया था हमने आपको पताया था कि हम लोग जीनो टाइप का नमबर थ्री टू पावर एंड करके पता है यहां पर फार्मूला अलग है नमबर आफ जीनो टाइप इन बल्टिपिल एलेलिजम पराबर एंड अपार्ट टू एंड प्लस वान अब आपके दिमाग में गाएगा सर इस फार्मूले में एंड क्या है तो मिहां लिखते हैं एंड बराबर नमबर आफ एलील्स अब एवियो बलड ग्रूप में कितने एलील थे बेटा तीन थे अज़िए एंड की वेलू तीन हो तो यह फार्मूला कैसे होगा तीन बटा तो उन्हें तीन प्लस एक तीन प्लस एक चार यानी तीन उन्हें चार बटा दो दो का दो हो गया और दो तिया चह चह टाइप के जिनु टाइप हो गया चह टाइप के कौन हैं I A I A I A I A I 0 I B I B I B I 0 I A I B और एक और I 0 I 0 एक दो तीन चार पांच उच्छ है इसमें जो यह है A B Blood Group यह क्या सो कर रहा है? 4 Dominance आप लोग साफ साफ की मनदारी से बताईए A B U Blood Group का Inheritance आपको समझ में आया या नहीं इससे कम सब्द में इससे साफ सुत्रा हो नहीं सकता फिर भी आप अपना response करिए आप लोग को समझ में आया या नहीं बता बच्चा लोग सभी लोग से पूछ रहे हैं सबको बताना है गौतम, रजनी, सरिता, जूली, गंशाम, विमला सब लोग बताओ Multipleism का human में जो example हम बता रहे हैं ये सभी को समझ में आया या नहीं बहुत सिंपल है समझना बहुत कठिन नहीं है बेटा लेकिन फिर भी हम पूछते इसलिए हैं कि आप लोगों से पूछके जब हाँ सुन लेते हैं तो हमें संतोस होता है और सब लोग सोग है क्या कुछ ही लोग जागे है सिर्ट क्लास में यहां देखिए हमने जो फामूला लिखा है यहां से देखो यह हम Multipleism के लिए लिखा है यदि समाने बात के लिए लिखना हो समाने जीनो टाइप के लिए जो mentalism में पढ़ रहे थे उसके लिए है नमबर आप जीनो टाइप बराबर 3 to power N और N की वैलू यही है नमबर आप एलील यह में पढ़ रहे थे और Multipleism में यह पढ़ रहे थे यह फामूले याद रहेंगे तो आपका कामचा पूछा जाएगा एक्जाम में कि किसी जीन के दस एलील हैं तो कितने जीनो टाइप होंगे ऐसा एक और सवाल आएगा Blood Group Human Blood Group से सबंदित कि कौन dominant है और कौन recessive है तो हम यह लिख देते हैं आई ए इस डामिनेंट ओबर आई जीरो हम यह रो लाया के लिख रहे है जो बड़े की तरफ लिख रहे है वो dominant है जो छोटे की तरफ लिख रहे है ऐसा ठीक ऐसे ही आई डी इस ऑल्सो डामिनेंट ओबर आई जीरो बट तिसरा आई ए ए एंड आई बी बोथ आर डामिनेंट इसलिए आई यह आभी आई बी जब एक साथ होते है तो दोनों का प्रजेंस होता है तो दोनों एक्स्प्रेशन करते है और इस situation को हम co-dominance करते हैं यानि Blood Group का इनरिटेंस, co-dominance का भी एक्जामपल है Blood Group का इनरिटेंस, human में multiple realism का भी एक्जामपल है और इसी में sickle cell, anemia and in lethalism भी पाई जाए जाए लेकिन lethalism का इनरिटेंस नहीं हो सकता हूं ही death हो जाएगी उसकी अगली पीड़ी नहीं आती ये बात आप समझ गया है और अब मैं आपको notes की चीज़े समझा देता हूं ये देखिए ये जो notes में लिखा है पहले से अपने लिखवा के लाए है जिसे कि आपका समय बचे समझा आने वाली बात सब्दों गई आपको ये भी समझ लेंगे पढ़े हैं जो बात आप अभी हमसे सुने हैं उनी को यहाँ पे अच्छे सब्दों में लिख दिया गया है आप में से कुछ लोग सौखीन है कापी किताब दुख लिखने वाले ये उन सौखीन लोगों के लिए है ठीक है आपकी एक्जाम की मुख्य पढ़ाई समझने की है क्या है लिखा है हाँ एंटीजेन एंटीबॉडी रिलेशन्शिप इस वन अफ ग्रेट इस्पेसिपिटी लाइग डाइट बिट्विन लॉक एंटी जैसे ताला चावी होता है ठीक हुए से ही एंटीजेन और एंटीबॉडी का समंधवत आये जाता है इच एंटीजेन एंड इस एस एसोसीएटेड एंटीबॉडी है इस पेकुलियर केमिकल कंगूरेशन यह भी बात सही है जो एंटीजेन कोई भी है और जो कोई भी एंटीबॉडी है उनमें आपस में स्पेसिपिक यानि विशेष्ट रासायनिक समंध या उनकी संदफ नही क्या लिखा है लैंड इस्टेइनर उननीश सों में बता है कि रेड ब्लड सेल्स पे रेड़ सेल्स पे के उपर placed in the serum of another person, the cells become clumped. ये एक सेल का RBC दूसरे आदमी के RBC पे डाला गया तो clumped हो गई यानि वो जम गया वो उसमें fusion हो तिसरी बात if blood transfusion were made between person after such इस तरह के बेक्तियों में दी blood का transfer करा दिया जाए तो your transfuse cell clump कर जाएगी और capillaries block हो जाएगी और अंततम वृत्ति हो जाएगी तो आप सुने होगे कि blood group का जाच करने के बाद ही हम लोग blood का transfusion यानि एक दूसरे के सरी में transfer करा है अब दूसरी बात क्या आए कि I A allele course for A molecule I A allele एक A molecule बनाता है red blood cell के लिए और I B allele B molecule बनाता है red blood की surface पे और I small I allele कोई molecule नहीं बनाता यानि I A blood group A के लिए था I B blood group B के लिए था और I 0 blood group के लिए है सीधा इन केस आप I A and I B allele are co-dominant और I A, I B क्या है एक साथ है तो co-dominant है क्यों blood group क्या हो जाएगा A B दोनों का प्रदरसर A से A का B से B का होने लगा और जब हेट्रो जाएगस condition में allele अपने को express करें तो dominant दोनों करें तो co-dominant although there are three alleles, alleles देखें गिंती में एक, दो, तीन हो गया तो multiple alleles हो गया लेकिन यह तीन alleles कहा होगा, population में कोई zero blood group वाला है, कोई B वाला है, कोई A वाला है, कोई A भी वाला है उनी में तो यह allele है, तो allele तीनो population में है, लेकिन जीव में एक इनसान में तो सिर्फ दो ही allele पाये जाएंगे यह भी मैंने आपको बात बहले समझा रखी है, वही लिखा हुआ है, this produce genotype and phenotype shown in the figure phenotype कितने है बेटा, चार, और genotype कितने है, 6, अब figure कहा है, आगे दिखा देते हैं, यह आपको फिगर था, यह चार genotype, A, B, A, B, A, B, A, B और 0, और फिनो टाइप 6, इसके अलवा भी आपको figure में दिखा जा सकता इस बात को, लेकिन यही बात उस figure में भी है, यह देखिए figure है inheritance है, यह IA, एलील है, यह IB, एलील है, और यह small I, ठिक, यह जैसे माल लेते हैं, यह male parent है, तो female parent है, अब इनके बाद कितने से, किसका किस से crash कराएं, तो क्या chance होगा, इस chart से पता चलेगा, यह दि IA वाले का, IA का हो, तो सारे संतान, A, blood group वाले है, capital A लिखा हुआ है, बड blood group वाला नहीं होगा, ठिक, इसी तरह से, blood group A वाले का, B वाले से साधी कराए जाए, तो सिर्फ और सिर्फ संतान, A, B, blood group वाले होगे, यदि IA आई भी मिलकर, यदि B वाले का, B वाले से कराए जाए, तो सिर्फ B, blood group वाले संतान होगे, और B वाले का, 0 blood group से साधी कराए ज Сब्सक्राइब तो आच कि आपना अपना जवाब दो आप लूमके बात समझे आ गई या नहीं इसी को एक और चार्ट से समझाने कोसिस की गई है साधी के हिसाब से कि जीरो जीरो वाले का जो हम आपको समझा रहे हैं बगल वाले चार्ट से वहीं यहाँ पे उसको बना के दिगाए गई यहाँ चार्ट इजी था आपके लिए किसी कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए आज की Multiple Illusion को हम समाथ करना चाहते हैं अगली क्लास में हम आपको Pleiotropic जो आज समझाए हैं उसके बारे में बताएंगे किसी कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए किसी कोई सवाल हो कोई दिमाग में पुरा फाथ चल लई हो पूछ सकते हैं क्योंकि हम इस क्लास को समाथ करने वाले हैं